अच्छा सर अब deferred tax के concepts को आगे लेते चलते हुए हम एक और concept को connect कर लेते हैं जिसके अंदर मैं आपको अभी यह सिखा हूँगा कि अगर आपके और tax वाले के बीच में depreciation के related difference आजा तो उस पर deferred taxation कैसे काम करता है हमने इसका basic तो taxable income निकालकर वे सीखा था कि आपके जो depreciation है और उसके depreciation में इसलिए फर्क आता है क्योंकि उसने income tax ordinance के अंदर अपने depreciation के rates बता दियें तो वह कहता है आप मेरे हिसाब से depreciate करना पर आज की class में मैं यह सीखना है कि इस पर deferred taxation कैसे work out होती है और उसके बीचे logic क्या है वो temporary difference कैसे है तो बहुत focus हो के सुनना है क्योंकि यह सारी मैं जो बाते कर रहा हूं या बता रहा हूं आपकी base pure base बनाने के लिए तो मैंने कहा कि भाई आपने एक asset खरीदा सहीजी जिसकी cost थी पांच लाग और और मैंने कहा हम यहां पर accounting यानी IFRS की बाते करेंगे तो हमने कहार इसको हमने divide करा दिया होगा है उगा से तो यह आ गया होगा डैपरे सेशन और फिर हमारे पास आ गई होगी do WDV सहीजी यह आ गया अच्छा यह आ गया 31 December 2022 पर फिर मैंने कहा Deposition आ गया होगा आपके पास यहने का Deposition for the year 2022 फिर मैंने कहा Deposition for the year 2023 हो गया होगा इस्ट्रेट लाइन है यह पांच आ गया इसको हम लॉक कर देता हैं सजी फिर मैंने कहा कि भाई आपके पास यहां पर Deposition आ जाएगा सजी आपने कहा कैसर यह आ गया फिर आपने कहा यह आ गया Deposition 2024 का और हमने कहा 31 December 2023 है पिर आपने कहा कैसर इसको संब कर लें पिर आपके पास यह आ गया आपने कहा सर यह 31 December 2024 है यानि कितने साल होगा एक साल दो साल और तीन साल पांच सालों का एसेड है तो मैंने कहा सर अब मैंने कहा Deposition फॉर यह दो हजार पच्छेस आ गया तो आपने कहा सर अगर मैं यह करूं तो इन दोनों का सम आपके पास आ गया यह और आपने कहा Deposition 2026 आ गया तो यह आ गया तो यहां पर आपके पास यह अमाउंट आ गये एकदम जीरो यानि सर अगर मैं बात करूं यहां पर के आपने यह depreciate करके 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 उसको आप किस पर लेकर आ गया है सर आप जीरो पर लेकर आ गया है यह हो गया as far as accounting is concerned अब इसको आगर लेकर चलते हैं मैंने कहा अब यहां पर as per tax authorities की बात कर रहे हूं अच्छा भई as per tax authorities को हम यहां से यह कटाते हैं cost आ गयी है January 2022 की अच्छा हमने कहा यह भी same है और यहां पर जो मैं life रिख रहा हूं और मैं assume कर रहा हूं यह भी straight line पर लेकर चलते हैं assumption है मेरी अज़ियह tiie измен in 4 साल यह गया for years अच्छा भई अब मैंने क्या होगा इसको technically divide किया होगा 4 तो यह से एक पच्चस यह से पिर मैंने कहा से इसको वापाभिस और चार से 180 अब्यापच्चार से और यह सं हो गया भी को डिवाइद किया होगा चार से फिर ये amount आ गई और सर फिर मैंने इसको डिवाइड किया होगा चार से को simple कर लेते हैं यह रहा ह कि Pak یہ आगाσω 1,25 यह ईसाब कताब है अच्छा आप यहां पर मैं काउंगा no depreciation क्यों वो पूरी deduction allowed कर चुका है तो हमने का यह तो जीरो ही हो गया यह बात हो गई है accounting और tax के असाफ से बहुत focus होके समझने हैं बहुत focus होके मैंने का सर अगर मैं पहले साल की accounting कर आँँ आपको 2022 की सही जी तो मैंने का let's say profit before tax मैंने 1.2 million का रखाव है मैं आप सबसे यह पूछता हूँ क्या आप यह बात मानते हैं कि इस 1.2 million से जो है एक लाग रुपे का depreciation already less हुआ हुआ है एक लाग रुपे का depreciation already less हुआ हुआ है कहां से सर इस 1.2 million में से as per accounting minus हुआ हुआ है हमने यहाँ पे क्या पार्क की होगी adjustment टेक्स वाला कह रहा होगा कि भाई depreciation adjustment करें आप कितने की सर आप इतने की करेंगे कि यह इस में से माइनस हो जाए सही तो आपने का इस में से माइनस करेंगे आप 25 में से यह हटा देंगे आपके और टेक्स वाले के बीच में एक difference आ गया कितने का सर पच्चेस हजार रपे अब सुकून और तामुल से इस बात को logically grip में लेके आना क्योंकि अगर यह मिस हुआ तो गया concept हाथ से क्या आप इस बात को मानते हैं कि आपके पास जो accounting depreciation है वह एक लाग है यह रहा क्यारिका है मतलब किया गया है वह जानने वाले वाले जो आपको 25,000 पर जादा दे रहा है नहीं भाई नहीं वह यह timing difference है क्यूंकि अगर मैं आपको यहां पर बटाऊं कि अगर आप इसमें से माइनिस करें उसने 25 यहां ज़ादा लाओ किया अज़्कश कितना साना लाओ कर लिए 4 सालों में एक लाग अब बात समझें कि पहले तो एक चीज़ क्लियर की मैनने कि आज वो जो ज़ादा 25-25-25 माइनस कर के आपको दे रहा है वो फ्यूचर में जाके इस पे एक साथ टेक्स ले लेगा क्यूंकि आपको वह कह रहा है कि भाई तुम हर साल मुझसे 25-25 जार पे जादा क्लेम कर दो 25-25 जार पे जादा क आप बोलेंगे में नजर में तो एक्सपैंस है बोलेगा आपकी नजर में एक्सपैंस होगा पर आपने टेक्स प्रेकरना है मेरे इसाब से क्यूंकि मैं यह 25-25 करके आपको एक लाग और पे पिछले सालों में अलाओ कर चुका हूं अब आप इसके ओपो मुझे टेक्स दें अब लिक देता हूं taxable temporary difference taxable अभी प्रूफ किया है कि यह 25-25 करके वो आगे जाके defer tax expense यह IFRS की जबान में बताया अब अपनी जबान में समझते हैं क्या आप इस बात को मानते हो कि आपके हिसाब से जो सेविंग बनती है क्या इस बात को मानते हैं जो आपके हिसाब से सेविंग बनती है वो सिफ एक लाग रुपे की बनती है अगें रिपीड कर रहा हूं ज जिस पर tax बनता है इस साल है, तो हम तो कहते हैं कि हर taxable difference पर defer tax expense book करना है, क्योंकि उसके tax बनता है इस आइफरस के हिसाफ से, तो technically, आइफरस के हिसाफ से, जो मेरी saving बनती है, वो एक लाग पर बनती है, तो एक लाग तो इसमें से minus हुआ वा है, यहां पर लगा दिया, कितने का जानी, 29% का, और मैं जब इसके ऊपर 29% लगाऊंगा, तो यहां गया 340750, अब सर, यहां पर मैंने पहले current tax expense book किया, और फिर defer tax, tax payable credit कर दिया, कितने से भाई, मैंने tax वाले बाबु तुम तो पहले ले लो, यकीन करें, मैंने tax वाले को खुदा कसम, 25,000 पर tax नहीं दिया, कि कि उसने मुझे मुझे माफित दे दिया, पर again, as far as accounting is concerned, वो आगे जाके इस पर tax मांगेगा, जब पांच्वा साल आएगा ना, तो वो पांच्वा साल में जाके, इस पर tax मांग लेगा, मैं काऊंगा, वो tax तो पिछले साल का था, वो tax तो पिछले साल का था, मैं book भी कर चुका हूँ, तो technically आपको एक बात समझाओ, आगे जाके, जब वो एक लाग लाग पर प्रेपे, क्युमुलेटिव पच्छिस पच्छिस करेके जमा हुआ होगा, उस पर tax मांगेगा, तो हम कहेंगे, भाई, वो हमारी उस साल की saving है, तो वो saving क्लेम करने के लिए, जो कि current tax में ज्यादा है, तो आज वो tax तुम कम पे कर रहे हो ना, इसको आगे जाके पे कर देना है, उसको आगे जाके पे कर तो expense हर साल book करते रहो, जब आगे जाके जब तुम्हें पता होगा कि accounting के लिहाज से पांचवे साल में, अगें रिपीट कर रहा हूँ, accounting के लिहाज से पांचवे साल में, जब एक लाग और पे का depreciation का expense, accounting के लिहाज से होगा, वो नहीं मान रहा होगा, तो उस पर saving क्लेम कर deferred tax liability credit, कितने से भाई, आपने कहा difference पे book होगी, इसके 29% पे, यह आ गया, तो सर अगर मैं recon बनाऊ, अगर मैं recon बनाऊ, तो recon के अंदर आपका जो है, accounting tax जानी कितना आएगा, आपने कहा भाई, accounting tax आएगा, 1.2 million का 29%, हम गए यहाँ पर, और सर हमने इसका लगा दिया, 39%, अच्छा, खेर, अब आपने कहा, current tax expense कितना है भाई, आपने कहा यह रहा, और आपने कहा कि इसमें से जो उसने tax नहीं किया, जिस पर tax बनता है, इस साल है, वो यह रहा, तो अगर मैं इन दोनों को add करूं, तो क्या यह match होता है, definitely match होता है, तो आप मुझे एक बार बताएं अच्छी कम हो गया, accounting tax जादा है, तो यहां से वहाँ पॉच्छने के लिए क्या करेंगे, add करेंगे, तो इस difference के उपर, यू नीड तो बुक defer tax expense, यह तो shortcut हो गया, अच्छा, अच्छा अगले साल जब जाओगे ना बच्चों, अगले साल, 12-13 में, फिर वो 25 मानिस करवाई यहां आप अगले साल जब जाओगे, अगले साल फिर टेक्स वाले का 25 मानिस करो, 25 मानिस करवाईगा, फिर उस पर टेक्स नहीं लेगा, फिर किसी income को टेक्स होने से रोका, तो इससे taxable income कम होगी थी, tax भी कम हो गया था, accounting का टेक्स जादा था, वहाँ पॉच्छने के इस साल का depreciation expense है, मुझे इस पर saving क्लेम करने है, उसने बुदा है, नहीं, मैं saving तुम्हें दे चुका हूँ, तो तुम मुझे tax दो अभी पूरा, मैंने गवल, tax दो पूरा ले ले, अब मैं accounting concept को, matching concept को intact रखने के लिए मैं क्या करूँगा, अपनी defer tax liability को जमा कपा आया हूँ इसको reverse करके defer tax income book करूँगा, तो payment tax के साफ से हो जाएगी, expense की accounting, IFRS के साफ से हो जाएगी, बात clear है, तो sir, this was all about कि भाई, जब आप depreciation को connect करेंगे, तो वो ऐसे करेंगे, but again, आपने shortcut apply करना है, जो चीज़ लेस हुई, taxable income कम, उस पर tax भी कम, accounting का tax जादा, यहां से वहां पह defer tax income, but you have the pure logic behind it, clear है, मिलते हैं जी, जजागला,